नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए एक महिला क्रांतिकारी की कहानी लेकर आए हैं, जिन्होंने महज 21 साल की उम्र में देश के लिए अपना बलिदान दे दिया था। देश में अंग्रेजी शासन के खिलाफ कई सेनानियों ने अदम्य साहस, वीरता और दृढ़ संकल्प का प्रदर्शन किया। इसमें से ही एक हैं प्रीति लता वादेदार, जिन्हें बंगाल की पहली महिला बलिदानी भी कहा जा सकता है। 5 मई 1911 को चटगांव के पास दलघाट गांव के मध्यम वर्गीय परिवार में जन्मी प्रीतिलता स्वतंत्रता सेनानी लीला नाग के दीपाली संघ की सदस्य बन गईं, जो महिला शिक्षा की पैरोकार थीं एवं महिलाओं को युद्ध का प्रशिक्षण देने में माहिर थीं। संघ से जुड़ने के बाद उनकी मुलाकात क्रांतिकारी सूर्य सेन और निर्मल सेन से हुई। सूर्य सेन ने प्रीति लता को संगठन में शामिल कर उन्हें लड़ने व हमलों में नेतृत्व करने के लिए प्रशिक्षित किया। चटगांव स्थित शस्त्रागार में 18 अप्रैल 1930 को छापा मारा गया और प्रीति लता ने सफलतापूर्वक टेलीफोन लाइनों और टेलीग्राफ कार्यालयों को नष्ट कर दिया। क्रांतिकारी सूर्य सेन पहाड़ ताली यूरोपियन क्लब नाम के नस्लवादी गोरों के क्लब को निशाना बनाना चाहते थे। ये लोग भारतीयों से बहुत नफरत करते थे। सूर्य सेन ने यूरोपियन क्लब पर हमला करने का जिम्मा प्रीति लता तथा अन्य क्रांतिकारियों को सौंपा। 24 सितंबर 1932 की रात में हमला हुआ। प्रीतिलता ने पंजाबी का भेष धरा और क्रांतिकारियों के साथ मिलकर क्लब को आग लगा दी। प्रीतिलता पुलिस फायरिंग में घायल हो गई थी। अंग्रेजों की कैद से बचने के लिए 21 साल की उम्र में पोटेशियम साइनाइड खाकर उन्होंने आत्मबलि दे दी। उनका बलिदान क्रांतिकारियों के लिए प्रेरणा बन गया। तो दोस्तों, ऐसे बहुत सारी महिला क्रांतिकारियों ने भी हमारे देश की आज़ादी में योगदान दिया। उनके बारे में समय समय पर हम कहानियाँ लेकर आते रहेंगे। इस आज़ादी के अमृत महोत्सव को मनाने के लिए हमने एक सीरीज़ शुरू की है, जिसमें हम freedom fighters से जुड़ी हुई कुछ बेहतरीन कहानियों को आपके सामने लेकर आ रहे हैं अपने इस चैनल के माध्यम से। उम्मीद है आपको ये कहानियाँ पसंद आ रही होंगी। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इन बलिदान की कहानियों को अपने दोस्तों, संबंधियों के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you thank you very much.